हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों, अवध विश्वविद्यालय b.Ed फर्स्ट ईयर का second paper psychology of learning and development आज कंप्लीट हुआ। तो आइए इस पेपर को रिव्यू करते हैं और देखते हैं कि पेपर कैसे पूछे गए थे।
तो आइए आप और हम मिलकर इस पेपर का रिव्यू करते हैं। तो सबसे पहले सेक्शन ए, जिसमें वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस आए थे, इसमें आपको टेन क्वेश्चंस करने थे और हर questions two marks each. So first question, what do you mean by educational psychology? शैक्षिक मनोविज्ञान से आप क्या समझते हैं? तो इसमें हमें एजुकेशन साइकोलॉजी के बारे में कुछ बातें लिखनी थी।
बाल्यावस्था की मुख्य समस्याओं, मतलब चाइल्डहुड में बच्चे क्या-क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, इसके बारे में। ब्लेंडेड लर्निंग यानी कि मिश्रित अधिगम किसे कहते हैं।
Question number four, what is the online interactive
online interactive teaching, और मतलब इंटरैक्टिव टीचिंग, ऑनलाइन टीचिंग से क्या फ़ायदे होते हैं बच्चों के लिए, इसके बारे में बताना था। मोटिवेशन से आप क्या समझते हैं, अभिप्रेरणा से आप
अभिप्रेरणा से आप क्या समझते हैं? Question number six, write the meaning of intelligence. बुद्धि का अर्थ लिखिए। आपको इसमें इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंट क्वोशेंट यानी आईक्यू के बारे में लिखना था।
और व्यक्तित्व को परिभाषित करिए। Define personality. Concept of individual difference, व्यक्तिगत विभिन्नता का अवधारणा क्या है, कि बच्चों में व्यक्तिगत विभिन्नता होती है, कैसे होती है, क्यों होती है।
इसमें हमें बताना था कि हम एक दूसरे से कैसे अलग हैं, हर इंडिविजुअल के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। Now come to question number nine, what do you mean by educational deprived children? शैक्षिक रूप से वंचित।
शैक्षिक रूप से वंचित बालकों से आप क्या समझते हैं, what do you mean by educationally deprived children. और अगला आपका प्रश्न था, लास्टवा प्रश्न था आपका सेक्शन ए में, मानसिक स्वास्थ्य पर समुदाय का प्रभाव, मतलब एक बच्चा मानसिक रूप से स्वस्थ होगा तो इसका समुदाय का क्या प्रभाव पड़ता है, कैसे समुदाय एक बच्चे को मानसिक रूप से स्वस्थ बना सकती है। तो ये आपके सेक्शन ए हो गए। सेक्शन ए से आपके दस प्रश्न किए थे और सारे प्रश्न ऐसे थे जो कि आप आसानी से कर सकते हैं। बात करें सेक्शन बी की, तो section
Now section B part of the paper which consists of short answer type question. In this you have to do five questions and each question carrying six marks. So this section in total conclude thirty marks. Second question, what are the except in the form of education psychology as education discipline today? आज शिक्षा मनोविज्ञान को एक शैक्षिक अनुसंधान के रूप में क्यों माना जाता है? और what is the utility of education psychology for teacher? Discuss with example. अध्यापकों के लिए शैक्षिक मनोविज्ञान की क्या उपयोगिता है? उदाहरण सहित विवेचना कीजिए। Question number three, what is the role of environment and heredity in the child development? Explain it.
बालक के विकास में वंशानुक्रम तथा वातावरण की क्या भूमिका है, व्याख्या कीजिए। और describe the different stages of development of a child. बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन कीजिए। Same like this.
आज शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों को स्पष्ट करिए। वो कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो टीचिंग और लर्निंग को क्या करते हैं दोस्तों, इन्फ्लुएंस करते हैं, प्रभावित करते हैं। आपने कौन सा किया था कमेंट में बताइए, और आपका पेपर कैसा हुआ था वो भी कमेंट में बताइए। अगला प्रश्न इसी के अथवा में पूछा गया था कि अधिगम स्थानांतरण में किसी एक सिद्धांत की विवेचना कीजिए। तो उम्मीद करते हैं आप सबने ये वाला प्रश्न कर लिया होगा कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक आपने ये वाला किया होगा। चलिए अब आइए अगला प्रश्न दोस्तों, बुद्धि और ज्ञान में क्या अंतर है, difference between intelligence and knowledge. और दोस्तों वस्तुनिष्ठ व्यक्तिगत परीक्षण और वस्तुनिष्ठ व्यक्ति, ये थोड़ा सा ऐसा क्वेश्चन था जिसके बारे में मैंने नहीं बताया था, टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो आपने बुद्धि और ज्ञान के बारे में किया होगा। आपने पांचवें में कौन सा प्रश्न किया था कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताएं। छठे प्रश्न की बात तो समायोजन मतलब एडजस्टमेंट, सुसमायोजित व्यक्ति के लक्षण, मतलब ये देखिए ये कितना अच्छा प्रश्न था ना, सुसमायोजित व्यक्ति के लक्षण, बहुत अच्छा प्रश्न था। और दोस्तों आ, हम संकट के युग में जी रहे हैं, अध्यापक अपना मानसिक संतुलन कैसे बनाए रख सकते हैं, बड़ा अच्छा प्रश्न था। तो आप सबने ये वाला किया होगा जहाँ तक मुझे उम्मीद है, छठा वाला प्रश्न आपने किया होगा। चलिए बात कर लेते हैं सेक्शन सी की। तो
Hope a long answer type question in which you have select any two questions and write answer in about 500 words and the marks each of the question carrying is 15. Question number 7, what is conditioning? Explain the B.F. Skinner theory of learning. अनुबंध क्या है? B.F. Skinner के अधिगम सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। Question number 8, describe the main principle of personality and explain any one principle of personality. व्यक्तित्व के मुख्य सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए और इनमें से किसी एक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। मतलब सारे प्रिंसिपल्स हमें मेंशन करने हैं और किसी एक प्रिंसिपल का हमें यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देना था।
संज्ञानात्मक विकास से आप क्या समझते हैं, जीन पियाजे के संज्ञान का सिद्धांत के मूलभूत संप्रत्यों के वर्णन करिए। सबने किया होगा, मज़ा आ गया होगा ये प्रश्न देख के तो आपको मज़ा आ गया। तो आपने पंद्रह नंबर में मुझे उम्मीद है कि आपने एक ये किया होगा और एक आपने बी एफ स्किनर का किया होगा। आपने कौन सा किया था कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर हम बात करें लास्ट प्रश्न की।
Now question number 10, what is the meaning of backward child? What kind of education should be arranged for him and why? Here we conclude the paper. So and I hope आप सबने भी पेपर बहुत अच्छे से लिखा होगा, अच्छे से नीटली लिखा होगा और चीज़ों को अंडरलाइन किया होगा। तो आप लोग कमेंट में बता सकते हैं कि आपका पेपर कैसा गया और क्या आपको डिफ़िकल्ट लगा पेपर में और क्या आपको आसान लगा, और साथ में हमारे सर की वीडियोस से आपको कितना फ़ायदा हुआ ये भी आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। Thank you so much guys.